Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Indian Geography के चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम ड्रेनेज है। इससे पहले चैप्टर नंबर वन और टू ऑलरेडी आ चुके हैं UPSC Library के यूट्यूब चैनल पर, आप उनको देख सकते हैं। सो, इस चैप्टर में हम बात करेंगे ड्रेनेज सिस्टम के बारे में। सो, इस ड्रेनेज सिस्टम में हम देखेंगे हिमालयन रिवर और पेनिनसुलर रिवर। सो आखिर हिमालयन रिवर और पेनिनसुलर रिवर कौन सी होती है, बाद में हम देखेंगे रिवर पॉल्यूशन के बारे में आखिर में। सो चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम ड्रेनेज है उसको याद रख लेना। आप UPSC Library को टेलीग्राम, फेसबुक और Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। देन इसके बाद है ड्रेनेज, जिसका नाम है ड्रेनेज। सो जो ड्रेनेज इसका टर्म है उसका मतलब है river system of an area. मतलब जो रिवर सिस्टम, जो एक रिवर है तो रिवर के आसपास एक ये पहले मेन रिवर है, इस रिवर के अलावा इसकी ट्रिब्यूटरीज होती हैं जो आगे जाके इसको मिलते हैं, कुछ इधर से लेफ्ट से, कुछ राइट से। सो इस पूरे एरिया को ही ड्रेनेज सिस्टम बोला गया है। सो इस पिक्स में आपको पता चल जाएगा। सो ये है गंगा का। सो ये मेन रिवर है गंगा, बट गंगा की जो मेन रिवर के अलावा इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज हैं, जैसे ये यमुना हो गई या यमुना की ट्रिब्यूटरी हो गई या बाकी ये अदर होगी गोमती, राप्ती, घाघरा, ये इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं। सो ये सब पूरा का पूरा जितना भी एरिया है, जो पूरे पूरे का एरिया है, ये पूरा गंगा रिवर सिस्टम बोला जाता है, जिसको ड्रेनेज सिस्टम भी बोला जाता है। सो ये गंगा का है। सो इससे इससे आपको पता चले इसको ही हम ड्रेनेज सिस्टम बोलते हैं। सो इससे आपको आइडिया लग जाएगा। सो ड्रेनेज पता, सो फिजिकल मैप जब आप देखोगे तो इससे पता चलेगा, you will notice that small stream flowing from different direction and come together to form main river. जैसे मैंने बताया जो ट्रिब्यूटरीज होती हैं वो अलग अलग जगह से आती हैं और बाद में वो मेन रिवर, जो मेन रिवर है उससे मिल जाती हैं। तो जैसे इसमें बताया कि मेन रिवर से मिल जाए, which ultimately drains into large water. बाद में जो मेन रिवर है वो बाद में ओशन में मिल मिल जाती है, ओशन में कनेक्ट, ओशन से कनेक्ट हो जाती है, मिल जाती है। जैसे गंगा या बाकी अदर रिवर्स है वो भी मिल जाती है। सो इस जो लार्ज बॉडी है उस वजह से लेकिन या सी या ओशन सब में मिल जाती है, इसमें ऐसा बताया। So the area drain by a single river system is called drainage basin. So इस पूरे के पूरे एरिया को ही ड्रेनेज बेसिन बोला गया। जैसे गंगा रिवर सिस्टम है उसको वो एक ड्रेनेज बेसिन है। सो जैसे मैं बताया इस पिक्स में आपको बता दिया पहले ही। सो इसके अलावा एक closer observation on a map will indicate that any elevated area, मतलब एनी एलिवेटेड मतलब ये दो वाटर बॉडीज हैं। सो इनके बीच में जो जो एलिवेटेड एरिया जो लैंड है उस पूरे लैंड एरिया को ही हम वाटर डिवाइड बोलते हैं, बिकॉज ये जो लैंड एरिया है वो इन दोनों वाटर बॉडीज़ को डिवाइड कर रहा है। सो इसमें ये कहने का मतलब है, so separate two drainage system या ड्रेनेज सिस्टम या वाटर बॉडीज़ उनको डिवाइड कर रहा है, उसी को वाटर डिवाइड बोला है। Such an upland, so such an upland known as the water divide. जैसा कि थ्री पॉइंट वन जैसे वाटर डिवाइड बताया गया है। सो इसमें बताया कि the world largest drainage basin is of Amazon river. So अमेजन रिवर जो साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में हुए हैं, ब्राज़ील में, बाकी अदर कंट्रीज़ में, सो उसका सबसे बड़ा वर्ल्ड का लार्जेस्ट ड्रेनेज बेसिन बेसिन है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा drainage system in India. So India के ड्रेनेज सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं। सो इंडियन, इनसे पहले इंडियन रिवर पढ़े थे। So Indian river are divided into two major group. So Indian की जो रिवर हैं उनको दो मेजर ग्रुप में डिवाइड किया गया। पहला कौन सा है? पहला हिमालयन रिवर, दूसरा है पेनिनसुलर रिवर। सो हिमालयन रिवर में मोस्टली नॉर्थ में होती हैं और पेनिनसुलर रिवर इंडिया के साउथ में। सो नॉर्थ और साउथ दो चीज़ों में बांट दिया गया है, जिसको हिमालयन बोला गया, बाद में पेनिनसुलर रिवर बोला गया है। सो, इसमें बोला कि apart from originating from the two major physiographic region of India, मतलब अलग अलग इनकी फिजियोग्राफिक रीजन है, बिकॉज ये आइस है, ये माउंटेन सी रिवर और ये पेनिनसुलर एक लैंड एरिया है। So the Himalaya and peninsular rivers are different from each others in many ways. So ये दोनों रिवर जो हिमालय और पेनिनसुलर रिवर काफ़ी डिफरेंट हैं बाकी काफ़ी वेज में। And most of the Himalayan, और इसमें बोला गया कि जो हिमालयन रिवर है काफ़ी most of the Himalayan rivers are perennial. Perennial का मतलब है कि ये पूरे साल में, मतलब ये होल ईयर, मतलब पूरे साल में इनमें पानी की कमी नहीं होती, बिकॉज ये एक तो इनका सोर्स हिमालय से होता, माउंटेन्स होता, माउंटेन्स मतलब जो आइस होती है वो जब मेल्ट होती है तो इन रिवर में जाता है उसका पानी। सो इसका सो इसी वजह से उनको पेरिनियल रिवर बोला गया है। सो इसमें आगे पता चल जाएगा आपको। इसमें बोला है कि it means that they have water throughout the year, मतलब पूरे साल उसमें पानी रहता है। Then these river receive water from rain as, मतलब उसके अलावा ये जो वाटर और कहाँ कहाँ से इनको प्रोवाइड मिलता है, रेन से, मतलब बारिश जो होती है वहाँ से भी इनको मिलता है। देन इसके अलावा जो मेल्टेड स्नो है, जो मतलब जो माउंटेन में जो स्नो है जब वो मेल्ट होती है तो वो इन रिवर्स में जाता है, रिवर्स में जाता है, तो यहाँ से भी उसको पानी प्रोवाइड होता है। तो इसके so two major Himalaya rivers के बारे में बताया गया है, जैसे लाइक पहले हो गया इंडस होगी, दूसरी ब्रह्मपुत्र। ये दो रिवर हैं जिनका ओरिजिनेशन होता है north of the mountain. So इन्हीं हिमालय रिवर सब इनमें जो दो रिवर हैं उनका ओरिजिनेशन बताया गया है। सो इसके अलावा they have cut through the mountain making gorges, मतलब जब रिवर निकलती है तो जो माउंटेन के बीच में जो काटती है उसको जॉर्ज बोला गया है। सो इस चीज़ से पता चल जाएगा। Then the Himalaya rivers have long course from their source, मतलब इसमें वही जो सोर्स से लेकर जो बाद में इनका जो कोर्स होता है, जो ड्रेनेज सिस्टम होता है वो काफ़ी बड़ा होता है, जो सी तक जो जहाँ जब ड्रेन ड्रेन होती हैं, जो ओरिजिनेट हो गया, देन ये ड्रेनेज जहाँ पे ड्रेन हो रही है, जो ओशन बॉडी हो गया, तो यहाँ तक इनका वो काफ़ी बड़ा होता है ड्रेनेज सिस्टम, इसमें ये बताया गया है। देन इस पिक में इसमें बोला है कि इस आगे है कि they perform intensive erosional activity in the upper course, मतलब जो अपर कोर्स है इस पिक में देखिए ये इसका अपर कोर्स हो गया, ये इसका मिडिल कोर्स, ये इसका लोअर कोर्स। तो इस अपर कोर्स में इनकी जो इन, इसमें जो पावर है, ये जो वाटर फ्लोइंग है, जो इनकी इंटेंसिव है वो काफ़ी इरोजनल एक्टिव है, वो काफ़ी ज़्यादा होती है। सो अपने साथ ये काफ़ी सारा Huge load of silts and sand, मतलब काफ़ी ज़्यादा सिल्ट एंड सैंड्स ये काफ़ी ज़्यादा इनके साथ लेके आती हैं अपने यहाँ से। तो बिकॉज ये अपर सोर्स हो गया तो यहाँ से ये सिल्ट और सैंड काफ़ी ज़्यादा लेके आते हैं। बाद में फिर ये मिडिल कोर्स आ गया। So in the middle and lower course, तो दोनों एक साथ बताया कि मिडिल और लोअर कोर्स में ये meander, oxbow lake and many other deposition feature, मतलब यहाँ पे पहले मेंडर फॉर्म होता है, बाद में ऑक्सबो लेक फॉर्म होती है। सो मेंडर कहाँ होता है? मिडिल कोर्स में। मेंडर मतलब जब एक रिवर चल रही है तो जैसे ही वो टर्न लेती है ऐसे आती है, जैसे इसमें बताया गया है कि ये ऐसे आ रही है, तो इस पूरे एरिया को, पोर्शन को मेंडर बोला गया है। Then oxbow lake, oxbow lake है जैसे ये इसी है, बाद में जब ये पानी यहाँ से सीधा आने लगता है और यहाँ से ये कट होने लगता है, इस पूरे एरिया को ऑक्सबो लेक बोला है। सर ये, ये पहले जब ये मेंडर था, बाद में ये शायद आगे और आगे शिफ्ट हो गया, इसका जो पैटर्न है आगे शिफ्ट हो गया, तो इसको पूरा ऑक्सबो लेक बोला गया। सो इसमें भी पता चल जाएगा। So many other different feature and they also have, so इसमें ये पिक्स में देखा है एंड बाद में ये डेल्टा, बाद में जो अलग अलग हो जाती हैं स्ट्रीम, तो उस पूरे एरिया को डेल्टा बोला गया है। सो इस पिक्चर में आपको काफ़ी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। देन इसके बाद a large number of peninsular river, अब पेनिनसुलर रिवर के बारे में बोला है कि a large number of peninsular river are seasonal. So जो पेनिनसुलर रिवर होती हैं वो सीजनल होती है, वो मोस्टली जो रेन होती है उन पर डिपेंड होती हैं। Season as their flow dependent on rainfall. So उनको जो मेनली किस पर डिपेंड होती है, रेनफॉल या बारिश पर। सो ड्यूरिंग, सो इसके अलावा सो इसमें बोला है कि जो ड्राई सीजन आ जाता है, even the large river have reduce flow of water in their channel. So जितनी भी बड़ी बड़ी रिवर भी होती है तो उनका जो फ्लो पानी है, जो पानी का जो फ्लो है वो कम हो जाता है जब ड्राई सीजन होता है। So the peninsular river have short and shallow course as compare to their Himalaya. So so compare किया जाए पेनिनसुलर रिवर और हिमालय रिवर से, तो पेनिनसुलर रिवर का जो कोर्स है वो काफ़ी शॉर्ट होगा और शैलो होगा in compare Himalaya count Himalaya river के कंपेयर में। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा however some of them originate in the central highland and flow toward the west. तो इसमें बताया गया कुछ रिवर हैं जो वेस्ट की तरफ फ्लो करती हैं, मतलब पेनिनसुलर कुछ ईस्ट की तरफ फ्लो कर रही हैं और कुछ वेस्ट की तरफ फ्लो कर रही हैं, तो इस चीज़ को याद रखना। सो इसमें अलावा most of the river peninsula India originate in the Western Ghat. So peninsula की जो काफ़ी रिवर हैं, मोस्ट ऑफ द रिवर हैं वो वेस्टर्न घाट से ओरिजिनेट होती हैं and flow toward the Bay of Bengal, और बाद में वो बे ऑफ बंगाल में फ्लो हो जाती हैं। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो इस पिक्चर में आपको पता चल जाएगा। से ये पूरा हिमालयन रिवर का हो गया और ये हो गया पेनिनसुलर रिवर को, ये डिवाइड कर दिया गया है। सो ये न, सो इसमें जो ये महानदी हो गई या पेनगंगा हो गया या ये कोलेरा लेक या कृष्णा रिवर हो गई, कावेरी हो गया, ये सब ईस्ट की तरफ फ्लो कर रही हैं। और बाकी जो नर्मदा है, ये नर्मदा हो गया या तापी हो गया, ये वेस्ट की तरफ फ्लो करें। तो ये ईस्ट फ्लोइंग रिवर होगी, ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर होगी। और बाद में फिर ये है ये हिमालय, और ये इनको पेनिनसुलर रिवर बोला है बिकॉज ये इनका मोस्टली डिपेंड किस पर होती है, रिवर मतलब रेनफॉल, मतलब रेनफॉल मतलब बारिश के पानी पर डिपेंड होती है। और जो हिमालयन रिवर है वो माउंटेन्स पर डिपेंड होती है, उनकी बर्फ़ पर डिपेंड होती है, जो स्नो होती है जो मेल्ट हो जाती है उनके ऊपर डिपेंड होती है मोस्टली। सो यहाँ से गंगा हो रही है, यहाँ से इंडस वाला हो रहा है, यहाँ से ये ब्रह्मपुत्रा है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो ये कृष्णा रिवर, यहाँ कावेरी हो गया, यहाँ महानदी हो गया। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो अब आ जाता है स्पेस अलग से Himalayan river, Himalaya river. So <clears throat> the major Himalaya river are Indus. So जो मेजर हिमालय रिवर है, इंडस हो गई, गंगा हो गया, ब्रह्मपुत्रा, ये तीन मेजर रिवर है Himalaya river. So these river are long and joined by many large and important branch. So ये काफ़ी लंबी हैं और ये इनकी काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरी हैं जो इनको ज्वाइन करती हैं। सो ये रिवर अलॉन्ग विद ट्रिब्यूटरीज में कॉल्ड रिवर सिस्टम। सो जो रिवर होती है और प्लस उनकी जो ट्रिब्यूटरी है उसको पूरे को क्या बोलते हैं, रिवर सिस्टम। सो जो इसमें बोला गया है। सो सबसे पहले पढ़ते हैं Indus river system. So Indus river system जो है, इंडस जो है वो कहाँ से ओरिजिनेट होती है, तिब्बत से। चाइना का ऑक्यूपाइड, मतलब चाइना जो ऑक्यूपाइड कर लिया तो तिब्बत के नियर मानसरोवर लेक से। सो मानसरोवर लेक से ये ओरिजिनेट होती है। बाद में फ्लोइंग वेस्ट, सो ये ईस्ट की तरफ फ्लोइंग होती है, मतलब ये मानसरोवर, ये मानसरोवर लेक है तो इसको वेस्ट की तरफ ये फ्लो करती है। अब बाद में वहाँ से फिर इंडिया में लद्दाख की तरफ से ये एंटर होती है। And it form a picturesque gorge in the part, और ये जॉर्ज क्रिएट करती है, जैसे हम बताया कि माउंटेन्स के बीच में से निकलती है। सो एक जॉर्ज की जॉर्ज क्रिएट करती है। सो इसके अलावा इसकी काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरी हैं, लाइक जास्कर हो गई, नुब्रा हो गया, श्योक हो गया या हुंजा, ये इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं जो कि इसको कश्मीर रीजन में इन सबको ज्वाइन करती हैं। मतलब कश्मीर रीजन में इन सबको ये सब रिवर इस इंडस को ज्वाइन करती हैं। देन इसके अलावा Indus flow through Baltistan and Gilgit, Gilgit मतलब गिलगित और बल्तिस्तान रिवर में भी फ्लो करती हैं। And emerge from the mountain at Attock, और बाद में ये इमर्ज कहाँ हो जाती है, माउंटेन एटॉक माउंटेन से और इमर्ज होती है। बाद में इसमें सल-, सतलुज, ब्यास, रवि, चिनाब, झेलम ज्वाइन टुगेदर, ये इसकी ट्रिब्यूटरी हैं। बाद में इसको ज्वाइन कर लेते हैं और enter into the Indus near Mithankot, जो पाकिस्तान का जो मिथानकोट एरिया वहाँ पर ये सब रिवर इंडस को ज्वाइन कर लेती हैं। देन इसके अलावा beyond this the Indus flow southward eventually, और बाद में ये इंडस साउथ में फ्लो होने लगती है और बाद में ये मतलब पाकिस्तान के जो कराची वाला, कराची का जो ईस्ट एरिया वहाँ पर ये ड्रेन हो जाती है अरेबियन सी में। सो अरेबियन सी में ये ड्रेन हो जाती है इंडस रिवर, इस चीज़ को आप याद रखना। Then Indus plain has very gentle slope, वो काफ़ी जेंटल स्लोप है, इसी चीज़ की वजह से इसका जो फ्लो काफ़ी ज़्यादा है। सो इसकी टोटल लेंथ है ट्वेंटी नाइन हंड्रेड किलोमीटर है और Indus is the one of the longest river of the world. So one of the longest river है इंडस, इस चीज़ को आप याद रखना। So a little over third of the Indus basin is located in India, मतलब इंडिया में वन थर्ड पार्ट इंडस का, मतलब इंडिया में इंडस का वन थर्ड पार्ट पाया जाता है, जो कि लद्दाख, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब में है और बाकी का हिस्सा पाकिस्तान में आता है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इससे मैं आपको पता चल जाएगा। सो यहाँ से ये मानसरोवर लेक से इंडस ओरिजिनेट हो रही है। सो यहाँ से ऊपर चलते ही फिर लद्दाख से ये एंटर होती है, बाद में यहाँ यूटर्न लेके बाद में पाकिस्तान में एंटर होती है और बाद में ये अरेबियन सी में ड्रेन हो जाती है। सो ये रिवर इंडस रिवर का, और ये इंडस रिवर है, ये मेन रिवर, और ये है इंडस रिवर का ड्रेनेज सिस्टम। सो ये इंडस रिवर से बाद में ये श्योक हो गया, जास्कर हो गया, ये ब्यास हो गई, सतलुज, रवि, चिनाब, गिलगित वाला एरिया श्योक हो गया। सो ये सब इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं जो इसका, और ये इसका ड्रेनेज सिस्टम है। सो इस पिक से आपको पूरा क्लियर चल जाएगा। और यहाँ पर ये अरेबियन सी में ये ड्रेन हो रही है। इसके बाद इंडस के बाद पढ़ते हैं Ganga river system. So head water of the Ganga called, जिसको भागीरथी से जो ओरिजिनेट होती है, जिसको भागीरथी बोला जाता है, वो गंगोत्री ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती है, निकलती है और बाद में ही अलकनंदा में ज्वाइन हो जाती है। और कौन किस जगह पर, देवप्रयाग जो कि उत्तराखंड में है। इस चीज़ को आप याद रखना है, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें से। So at the Haridwar the Ganga emerge from the mountain on the plains, और ये हरिद्वार में ये माउंटेन से इमर्ज होती है, बाद में ये प्लेन्स में चली जाती है। Then Ganga is joined by the many tributary, और गंगा काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरीज के द्वारा ज्वाइन की जाती है हिमालय में। और फ्यू इसमें काफ़ी मेजर हो तो कुछ काफ़ी इसमें मेजर है, लाइक यमुना काफ़ी बड़ी रिवर है, वो इसकी ट्रिब्यूटरीज है। घाघरा हो गई, गंडक हो गया, कोसी हो गई, ये सब इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं और ये मेन रिवर भी हैं और गंगा की ट्रिब्यूटरीज हैं। So the river Yamuna rises from the Yamunotri glacier, जैसे गंगा है, गंगा गंगोत्री ग्लेशियर से होती है, ऐसे ही यमुना यमुनोत्री यमुनोत्री ग्लेशियर से इमर्ज होती है जो कि हिमालय में ही है। सो इस पिक्स में आपको क्लियर पता चल जाएगा, ये भागीरथी यहाँ से आ रही है, ये गंगोत्री ग्लेशियर यहाँ से भागीरथी देवप्रयाग में अलकनंदा रिवर से में मतलब मिल रही है, तो यहाँ से गंगा स्टार्ट होती है। जो ये देवप्रयाग जो कि उत्तराखंड में पड़ता है, सो यहाँ से गंगा स्टार्ट होती है। और ये यमुना यमुनोत्री ग्लेशियर से और गंगा गंगोत्री ग्लेशियर से, इस चीज़ को आप याद रखना।
देन इसके अलावा जो गंगा है it flow parallel to the Ganga, और जो यमुना है वो गंगा के ही पैरेलल फ्लो करती है, और जो कि इसकी गंगा की राइट बैंक ट्रिब्यूट पे। इस चीज़ पॉइंट को याद रखना, डायरेक्टली पूछा जाता है। और ये गंगा यमुना से, जो यमुना है वो गंगा से कहाँ मिलती है? इलाहाबाद में। It meets Allahabad, it meet at Allahabad. And the Ghaghara, Gandak and Kosi rise in the Nepal. और ये जो घाघरा, गंडक, कोसी है वो नेपाल हिमालय में राइज होती है, इमर्ज होती हैं। So they are rivers which flood part of the northern plain. जो नदर्न प्लेन्स का जो फ्लड पार्ट है वहाँ से ये आती हैं। एवरी ईयर कॉजिंग वाइट, और जो रिवर है काफ़ी फ्लड निकालते हैं, मतलब फ्लड की वजह से काफ़ी फ्लड आता है। So it causing wide spread damage to life and property. So इसकी वजह से लाइफ को डैमेज होता है, प्लस लाइफ के प्लस इसके अलावा प्रॉपर्टी, लाइफ प्लस प्रॉपर्टी दोनों को डैमेज होता है। Whereas they they enrich the soil for agriculture use. इसके अलावा ये एग्रीकल्चर यूज के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड द मेन ट्रिब्यूटरीज इनकी है which come from peninsular upland are the Chambal. उनकी जो मेन ट्रिब्यूटरीज हैं जो कि पेनिनसुलर पेनिनसुलर इंडिया की तरफ से आती हैं, मतलब साउथ साउथ इंडिया से आती हैं, जो कि चंबल है, बेतवा, सन, मतलब नॉट अप वो मेनली साउथ है, जो बीच मेनलैंड अपलैंड अपलैंड एरिया वहाँ से आती हैं, वो उनकी ट्रिब्यूटरी हैं जिसका नाम है चंबल हो गया, बेतवा हो गया और सोन रिवर हो गया। सो, इसके अलावा enlarged with the waters from its right and left bank tributaries, the Ganga flow eastward fill till Farakka in, मतलब जब ये इसकी राइट और लेफ्ट से जितनी ट्रिब्यूटरी मिल जाते तो ये भाई फरक्का जो कि वेस्ट बंगाल है वहाँ तक फ्लो करती है। इसके बाद इसका नदर्न मोस्ट नदर्न मोस्ट पॉइंट होता है गंगा का। देन इसके बाद रिवर बाइफरकेट, मतलब यहाँ रिवर मतलब दो हिस्सों में बट जाती है, पहला भागीरथी, दूसरा हुगली। इन दो रिवर में ये बाइफरकेट हो जाती है। देन इट्स बाद में ये साउथ वर्ड की तरफ फ्लो होने लगती है, बाद में ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती हैं। सो इस चीज़ को याद रखना, ये दो भागों में डिवाइड हो जाती है। इसके अलावा the main stream flow southward into Bangladesh, जो बांग्लादेश की तरफ जो फ्लो होता है जो ज्वाइन किसके द्वारा करता है, ब्रह्मपुत्रा के द्वारा। बाद में इसका नाम क्या हो जाता है, मेघना। सो इस चीज़ को आप याद रखना, बाद में इसका नाम मेघना हो जाता है। This mighty river with water from the Ganga and Brahmaputra flow into the Bay, और ये बाद में बे ऑफ बंगाल में फ्लो हो जाती है। और the delta form by these above, और जो डेल्टा जो फॉर्म करते हैं इस इन रिवर के द्वारा, उसका क्या नाम है, उसको बोला जाता है सुंदरबन डेल्टा, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो इंपॉर्टेंट है। देन इसके अलावा जो लेंथ है जो गंगा की ओवर 2500 किलोमीटर है, मतलब 2500 किलोमीटर से तक इसकी लेंथ है। और Ambala is the located on the water divide between the Indus and Ganga. जो इंडस और गंगा में, गंगा का जो वाटर डिवाइड पोर्शन है वो कहाँ पर, अम्बाला में लोकेटेड है, इस चीज़ को याद रखना।
एंड इसके अलावा the plains from Ambala to the Sundarban stretch over nearly 1800 kilometre, but the fall in its slope is hardly 300 metre. So इस चीज़ को याद रखना। इसके अलावा in other words there is a fall of just 1 metre for every 6 kilometre. मतलब जब भी ये 6 किलोमीटर कवर कर जाती है तो इसकी जो जो हाइट में या जो फॉल आता है वो 1 मीटर में आता है। मतलब every six metre, every 6 kilometre, uh, 1 metre ये एकदम डाउन हो जाती है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। Therefore the river develops large meander. So इसी चीज़ के अलावा ये काफ़ी मतलब सो ये काफ़ी ज़्यादा मेंडर भी क्रिएट करती है। सो ये गंगा रिवर का ड्रेनेज पैटर्न है, सिस्टम, वो इस चीज़ का पता चल जाएगा। सो ये भागीरथी, यहाँ पर ये गंगा मर्ज होती है, ऐसे ये गंगा पूरी होती हुई आती है कानपुर, वाराणसी, इलाहाबाद, पटना, भागलपुर, देन फरक्का। इसके बाद यहाँ से दो भागों में डिवाइड हो जाती है, एक तरफ हुगली, दूसरी तरफ भागीरथी। सो ये दिल्ली और ये यहाँ पर ये यमुना है, यमुना जो दिल्ली होते हुए आगरा, बाद में बेतवा, इलाहाबाद, ये इलाहाबाद में मिलती है। सो ये यमुना, ये गंगा जो कि इलाहाबाद में मिलती है, ये इसकी ये, ये ट्रिब्यूटरी जो है ये इनकी यमुना की ट्रिब्यूटरीज है। और जो यमुना है वो गंगा की ट्रिब्यूटरी है, गंगा और जो यमुना है गंगा की राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। सो इस चीज़ को याद रखना। फिर ये रामगंगा, राप्ती, घाघरा, गोमती, ये सब इसकी गंगा की ट्रिब्यूटरीज हैं। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो इसके बाद है ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम। इंडस हो गया, गंगा हो गया, फिर गंगा, इसके बाद है Brahmaputra river system. So Brahmaputra river है जो वो भी वो इंडस की तरह तिब्बत से ही राइज होती है, बट वो मानसरोवर, जो मानसरोवर से वो वेस्ट जाती है, बट ये मानसरोवर ईस्ट से राइज होती है, ये मानसरोवर लेक से, जो कि क्लोज सोर्स है इंडस का भी। So it is slightly longer than Indus, जो कि इंडस से काफ़ी थोड़ी लंबी है। And most of it course lie outside the India, और जो कोर्स है इसका काफ़ी ज़्यादा मोस्टली इंडिया के बाहर ही लाई करता है, मेनली चाइना में। So it flow eastward parallel to the Himalaya, और जो हिमालय के ईस्टवर्ड पैरेलल में चलती है, पहला जो हिमालय से चल रहा है ऐसे ही इंडस चल रही है ईस्टवर्ड में, ईस्ट की तरफ। On reaching the Namcha Barwa, जब ये नमचा बरवा माउंटेन पर पहुंचती है जो कि चाइना में, तो वहाँ से भी ये जब पहुँचती है तो वहाँ से फिर ये यू टर्न लेती है पूरा। सो यहाँ पर जो इस पॉइंट को ही नमचा बरवा बोला गया है, जो कि ये पॉइंट चाइना में, इस चीज़ को आप याद रखना। Take U turn and enter, और यहाँ से ही फिर ये एंटर इंडिया में एंटर होती है अरुणाचल प्रदेश में, जब इसका जो ये जॉर्ज क्रिएट करती है, जब इसका और जब ये एंटर होती है जब इसका नाम होता है दिहांग। सो इस चीज़ को याद रखना, दिहांग। और बाद में दिहांग से कौन ज्वाइन होता है, दिबांग। सो दिहांग और दिबांग में कन्फ्यूजन ना होना, बाद में दिबांग और लोहित ये सब दोनों, ये दोनों ये दिहांग में ज्वाइन होती हैं। एंड मैनी अदर ट्रिब्यूटरी है जो कि ब्रह्मपुत्रा की है, जो असम में जाके मिल जाती है। सो ये इसका ब्रह्मपुत्र रिवर का है, ये वाला, ये वाला गंगा का हो गया, तो ये वाला हिस्सा ये ब्रह्मपुत्रा का हो गया। सो, इस वाले पॉइंट को ही नमचा बर्मा बोला बिकॉज यहाँ से ही एकदम रिटर्न लेते आती है। सो, जैसे यहाँ से एंटर होती है तो यहाँ इसको दिहांग बोला गया है और जो लोहित है और दिबांग यहाँ से एंटर होता है। सो, ब्रह्मपुत्रा ये भी बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती है और ये और ये इस पूरी डेल्टा को माउथ ऑफ गंगाज बोला गया है, इस चीज़ को एक बार याद रखना। So in Tibet the river carries a smaller volume of the water. So जो तिब्बत में जो इसका जो रिवर का पार्ट है तो उस टाइम ये काफ़ी कम पानी का वॉल्यूम लेके चलती है और लेस, और उस टाइम सिल्ट भी काफ़ी कम होती है because of the because of the cold and dry area, जो ड्राई एरिया और कोल्ड है। बट जब इंडिया में एंटर जब होती है, बट इंडिया में जब एंटर होती है तो जो नॉर्थ ईस्ट वाला जो एरिया वो काफ़ी रेनफुल है, मतलब वहाँ बारिश का ज़्यादा, बारिश ज़्यादा होती है। तो इसी चीज़ की वजह से वो रिवर में पानी की जो पानी का जो वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। So large volume of the area, large volume of the water carries this river by the this river and the considerable amount of silt, और बाद में सिल्ट भी हो जाती है। सो इस पॉइंट को याद रखना, चाइना में कम होता है वॉल्यूम और सिल्ट और इंडिया में ज़्यादा होता है। इसके अलावा Brahmaputra has braided channel in its entire land and Assam form many riverine island, मतलब काफ़ी सारे रिवरिन आइलैंड भी इसमें ये क्रिएट करके चलती है। Every year during the rainy season, जब भी रेनी सीजन आता है तब ये फ्लड भी, तभी फ्लड भी क्रिएट करती है, causing widespread devastation due to floods and Assam Bangla, Assam और बांग्लादेश में फ्लड काफ़ी क्रिएट करती है। ये हर साल इसका यही होता है जब भी बारिश का मौसम होता है। देन इसके अलावा unlike the other north Indian rivers the Brahmaputra is marked by the huge deposit deposits of silt on its bed. मतलब जो और रिवर है इंडियन रिवर्स हैं उसके अलावा उनको उनके अलावा बस ये एक ब्रह्मपुत्र रिवर है जो काफ़ी ज़्यादा सिल्ट डिपोजिट कर देती है अपने माउथ पर जब यह ड्रेन होती है, causing the river bed of the rise the river and shift its channel frequent. और बाद में जो इसके जो चैनल है वो काफ़ी फ्रीक्वेंटली चेंज होते रहते हैं, जैसे अभी यहाँ पर है, बाद में कुछ कुछ टाइम बाद फिर यहाँ से होने लगा, फिर यहाँ से चेंज होना, तो ये इसके चैनल काफ़ी फ्रीक्वेंटली चेंज होते रहते हैं। तो इसी चीज़ की वजह से जो, जो सिल्ट आती है, जो सिल्ट आती है वो काफ़ी ज़्यादा डिपॉजिट करती है ये रिवर। अब नॉर्थ रिवर के बारे में पढ़ ली हिमालय रिवर, अब इसके बाद पढ़ेंगे पेनिनसुलर रिवर। सो पेनिनसुलर, सो इसके पेनिनसुलर रिवर में main water divide in peninsular India is form by Western Ghat. मतलब इसको डिवाइड करता है किसको, पेनिनसुलर इंडिया को वेस्टर्न घाट ये डिवाइड करता है, विच एंड फ्रॉम जो कि नॉर्थ से साउथ की तरफ है और जो वेस्टर्न कोस्ट की तरफ होता है। So most of the major river of the peninsula, इनकी मोस्ट मोस्ट रिवर कौन सी है, मेनली महानदी हो गई, गोदावरी हो गई, कृष्णा हो गया, कावेरी, ये सब ईस्ट की तरफ फ्लो करती हैं और बाद में जाके बे ऑफ बंगाल में, बे ऑफ बंगाल में ड्रेन कर जाए। इसके अलावा कुछ रिवर ऐसे भी हैं जो वेस्ट की तरफ फ्लो करती हैं और जो अरेबियन सी में ड्रेन हो जाते हैं, लाइक नर्मदा हो गया, तापी हो गई। सो इनका ये ओनली रिवर है जो कि वेस्ट की तरफ फ्लो करते हैं। So the drainage basin of the peninsular river are comparatively smaller in size. So peninsular river का ड्रेनेज बेसिन कंपेयर किया जाए हिमालय रिवर से तो उसका पेनिनसुलर रिवर का जो ड्रेनेज सिस्टम है वो काफ़ी छोटा होता है इन कंपेयर हिमालयन रिवर्स, ये इसमें बताया गया है। सो इस पिक में आपको क्लियरली पता चल जाएगा, ये पेनिनसुलर रिवर का मैप है, चार्ट है, इसमें ये क्लियर पता चलेगा। सो इस साइड की जितनी भी रिवर है ये ईस्ट फ्लोइंग रिवर है और ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। और भी यहाँ पर ईस्ट फ्लोइंग वो वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, इसमें यहाँ पे नहीं दे रखी। सो नर्मदा और तापी ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, बाद में जाकर ये वेस्ट अरेबियन सी में ये ड्रेन हो जाती हैं। और ये जो ईस्ट फ्लोइंग रिवर है ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती हैं, जैसे कि महानदी हो गया, गोदावरी होगी, कृष्णा होगी, कावेरी होगी, ये सब ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो, सबसे पहले हम पढ़ते हैं नर्मदा रिवर के बारे में। सो, नर्मदा राइज होती है अमरकंटक हिल से, जो कि एमपी में मतलब मध्य प्रदेश में है। सो, अमरकंटक हिल से राइज होती है, इस चीज़ को आप याद रखना, जो कि इट फ्लो टुवर्ड द, और जो वेस्ट की तरफ ये फ्लो करती है, मतलब ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है जो कि रिफ्ट वैली से रिफ्ट वैली फॉर्म करते हुए जाती है। On its way to the sea the Narmada creates many pictures की लोकेशन, मतलब काफ़ी अच्छी लोकेशन यहाँ से होती हुई जाती हैं। सो इस चीज़ को याद रखना, नर्मदा वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। देन इसके अलावा बताया गया कि marble rocks near Jabalpur where the Narmada flow through a deep gorge and the Dhuandhar fall, जो धुआंधार फॉल्स है, मतलब धुआंधार फॉल्स है वो नर्मदा रिवर पर है। Where the river plunges over the steep rock, मतलब स्टीप रॉक है, काफ़ी गहरी है डायरेक्ट, तो वहाँ से ये धुआंधार फॉल्स वहाँ से बनता है। आर सम नोटेबल वंस है। सो जो बताया गया कि इसमें जो पिक्चर की लोकेशन उसमें से एक एक पार्ट है। इसके अलावा जो ऑल ट्रिब्यूटरीज और नर्मदा की जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो काफ़ी छोटी हैं और most of these join main stream in the right angle, मतलब छोटी हैं और जो सभी के सभी मोस्टली वो राइट की तरफ से इसको ज्वाइन करती हैं। देन इसके अलावा Narmada basin cover parts of MP और गुजरात। नर्मदा का जो बेसिन है वो मध्य प्रदेश और गुजरात स्टेट को ही कवर करता है। इस पिक्चर में आपको क्लियरली पता चलेगा ये नर्मदा रिवर है और नर्मदा रिवर जहाँ से होती है जाते हैं, सो ये गुजरात और एमपी वाला स्टेट आ जाता है। सो इस चीज़ को आप याद रखना है, नर्मदा गुजरात और एमपी से होकर जाती है। देन इसके बाद तापी बेसिन, जो तापी रिवर जो आ जाती है ये सतपुड़ा रेंज से इमर्ज होती है in the Betul district of MP, ये भी एमपी से होकर होती है। It flow in the rift valley parallel to the Narmada, मतलब ये नर्मदा रिवर्स के पैरेलल जाती है, but it is much shorter in length, but ये नर्मदा रिवर से काफ़ी शॉर्ट, मतलब लेंथ में कंपेयर किया जाए तो काफ़ी छोटी है। And its basin cover parts of Madhya Pradesh, Gujarat और महाराष्ट्र। और इसका जो बेसिन है मध्य प्रदेश और गुजरात के अलावा महाराष्ट्र में भी है, बट नर्मदा का महाराष्ट्र में नहीं है, तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा द कोस्टल प्लेन वेस्टर्न, जो कोस्टल प्लेन है between Western Ghat and Arabian Sea are very narrow. जो वेस्टर्न घाट का और अरेबियन सी का जो कोस्टल प्लेन है वो काफ़ी narrow, hence the coastal river are short. So इसी चीज़ की वजह से कोस्टल रिवर वो काफ़ी छोटी हैं। द मेन वेस्ट फ्लोइंग रिवर इसमें बताया गया कि लाइक साबरमती हो गई, माही हो गई, भारत पूजा हो गया, पेरियार रिवर, ये सब कोस्टल रिवर हैं। सो इन चीज़ को आप याद रखना। सो इस पिक्चर में आप ताप्ती रिव-, ताप्ती रिवर देखो, सो यहाँ से होके जाने से एमपी, गुजरात, महाराष्ट्र है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा Godavari river basin, so Godavari जो कि लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर है, तो इस चीज़ को आप याद रखना, लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर, और जो कि राइज होती है कहाँ, it rise from the slope of the Western Ghats, जो नासिक डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र है वहाँ से ये राइज होती है। इसकी सॉरी इसकी जो लेंथ है वो 1500 किलोमीटर के अप्रॉक्स है। It drain into bay of, ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती है बीजेपी। सो इससे मालूम, इससे मालूम चलता है कि ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। It drain basin also the largest among the peninsular river, और इसका जो ड्रेनिंग बेसिन, बेसिन है वो पेनिनसुलर रिवर में सबसे लार्जेस्ट है। So the basin cover parts, और इसका जो ड्रेनिंग बेसिन है किन किन स्टेट्स होके जाता है, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। और महाराष्ट्र में इसका 50% से ज़्यादा बेसिन है, पाया जाता है। सो इस चीज़ को भी याद रखना, 50% रिवर महाराष्ट्र से होके जाते हैं, बाकी अदर स्टेट जो एमपी है, उड़ीसा है और आंध्र प्रदेश है। इसके अलावा Godavari joined by number of tributary, Godavari की काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरी है लाइक पूर्णा हो गया, वर्धा, प्राणहिता, मांजरा, वेन गंगा, पेन गंगा, ये सब इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं। And the last three tributaries are very large, जो, जो तीन लास्ट, तीन की जो लास्ट ट्रिब्यूटरी है वो काफ़ी बड़ी हैं। Because if length the area at cover it also knows the Dakshin Ganga. So इसकी जो लेंथ है और जो उसका जो एरिया, जो बेसिन एरिया को देखते हुए इसको दक्षिण गंगा बोला गया, मतलब साउथ की गंगा, दक्षिण भारत की गंगा इसको बोला गया है। सो इसकी इतनी इंपॉर्टेंस वैल्यू है। सो इस पिक्चर में आपको पता चल जाएगा। सो यहाँ से ये गोदावरी स्टार्ट हो रही है, बाद में आके यहाँ गोदावरी यहाँ से इस ड्रेन बेसिन है जो अरेबियन सी, वो सॉरी बे ऑफ बंगाल में होता है। सो इस चीज़ से आपको पता चल जाएगा, इसी को, इसी चीज़ की वजह से इसको दक्षिण गंगा बोला गया है। सो इसको पेन गंगा हो गया या मंगरी हो गया, ये सब वेन गंगा, ये इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा महानदी रिवर, ये भी ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। सो महानदी रिवर कहाँ से राइज होती है, छत्तीसगढ़ के हाई, हाई हाईलैंड से, और it flow through Odisha to reach the Bay of Bengal. और ये छत्तीसगढ़ से होते उड़ीसा से फ्लो करती है और बाद में ये बे ऑफ बंगाल में मिल जाती है। और इसकी जो लेंथ है एट, 860 किलोमीटर के अप्रोक्स है। एंड इट ड्रेन बेस, जो it, its drainage basin shared by the Maharashtra, Chhattisgarh, Jharkhand, Odisha. So ये महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा स्टेट से होकर जाती है। इस पिक्चर में आपको पता चल जाएगा।
हम्म, इस पिक्चर में आपको महानदी रिवर, सो महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, एमपी इस स्टेट से होके जो जाती है ये। देन इसके अलावा sorry Krishna river, so Krishna river rising from the spring near Mahabaleshwar जो है वहाँ से ये कृष्णा रिवर राइज होती है। Krishna flow from about 400, इसका जो बेसिन है वो 1400 किलोमीटर के अप्रॉक्स है and it's reach Bay of Bengal, बाद में ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती है। द जो तुंगभद्रा और जो कोयना द घाट, जो घाट प्रभा, मूसी, भीमा जी इसकी मेनली ट्रिब्यूटरीज हैं। देन इसके अलावा its basin is shared by Maharashtra, Karnataka, Andhra Pradesh, ये तीन स्टेट्स इस रिवर को शेयर करती हैं। सो कृष्णा रिवर, सो यहाँ से ये कृष्णा रिवर है, वहाँ महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, बाकी तीन स्टेट हैं कर्नाटका। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद Kaveri basin, so Kaveri river है वो ब्रह्मगिरी रेंज से स्टार्ट होती है जो वेस्टर्न घाट में है, और बाद में ये बे ऑफ बंगाल में मिल जाती है। ब्रह्मगिरी रेंज से स्टार्ट होती है, इमर्ज होती है, बाद में ये बे ऑफ बंगाल में मिल जाती है, जो तमिलनाडु से ये पॉइंट से, ये जो तमिलनाडु साउथ ऑफ कुडल कडलोर से। सो इस चीज़ को आप याद रखना कावेरी बेसिन के बारे में, Kaveri river. So the total length इसकी है 760 किलोमीटर। और इसकी जो मेन ट्रिब्यूटरी अमरावती हो गई, भवानी, हेमावती एंड कावेरी, इसकी मेन ट्रिब्यूटरीज है। और इसका जो ड्रेनेज बेसिन है कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, ये तीन स्टेट शेयर करते हैं कावेरी रिवर को। सो कर्नाटक, सो केरला, तमिलनाडु और कर्नाटका, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, इस तीन स्टेट्स को शेयर करते हैं। सो इस चीज़ को अब याद रखना। देन इसके अलावा लेक्स, सो रिवर्स के अलावा लेक्स भी इंडिया में काफ़ी ज़्यादा पाई जाती हैं। So India has many lakes, these differ from each other, मतलब हर अलग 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 जगह पर अलग अलग साइज़ की अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स की लेक्स होती हैं। So most of lakes are permanent, कुछ लेक्स परमानेंट होती हैं या कुछ, बट कुछ लेक्स होती हैं जो बारिश पर डिपेंड करती हैं। So water only during the rainy season, like lakes in the basin of inland drainage, semi arid drainage. So इन की करेक्टरिस्टिक होती हैं। सो इस चीज़ को आप याद रखना। Then there are some lakes which are the result of action of the glacier. कुछ जो कुछ लेक हैं वो एकदम ग्लेशियर के मेल्ट होने पर क्रिएट होती हैं, जो या बाद में आइस शीट होती हैं उनको मेल्ट होने से क्रिएट होती हैं। बाकी के जो फॉर्म होती है वो विंड या रिवर एक्शन की वजह से या ह्यूमन एक्टिविटी, मतलब कुछ ग्लेशियर मेल्ट के होने से वजह से, कुछ रिवर एक्टिविटी की होने, कुछ ह्यूमन मेड एक्टिविटी, मतलब कुछ मैन मेड रिवर्स लेक होती हैं। सो इन चीज़ को आप याद रखना। सो या कुछ रिवर्स होती हैं जब मेंडर, मेंडर क्रिएट करती है, बाद में जब मेंडर वो जुड़ जाता है तो बाद में वो आगे जाके वो लेक्स क्रिएट हो जाती है, कट ऑफ मतलब बाद में, या बाद में जो ऑक्सबो लेक होती हैं जो कट हो जाती हैं लैंड से, तो बाद में ये रिवर लेक्स में तब्दील हो जाते हैं। बाद में स्पीड्स एंड बार्स या lagoons from coastal areas, areas हैं, कोस्टल एरिया में जो स्पीड है बार्स हैं या लगून्स के, वहाँ पे भी लेक्स क्रिएट हो जाए। लाइक इसमें जो एग्जांपल है चिल्ली का लेक या पुलीकट लेक या कोलेरू लेक, इन सब का एग्जाम्पल है। देन इसके अलावा Lakes in the region of inland drainage are sometimes seasonal. So lakes जो इन इनलैंड ड्रेनेज सिस्टम है वो सीजनल है। लाइक सांभर लेक होगी राजस्थान में, वो सीजनल रिवर, जब जब बारिश होगी जब उसमें पानी काफ़ी ज़्यादा होगा, और वो सॉल्ट वाटर लेक भी है। So its water use for producing salt. So उसका जो वाटर है सॉल्ट के पर्पज से उसको यूज़ किया जाता है। देन इसके अलावा most of the fresh water lakes are Himalaya, और जो फ्रेश वाटर लेक्स होती हैं वो हिमालय रीजन से ओरिजिनेट होती हैं, हिमालय रीजन में पाई जाती हैं। So they are the glacier origin, मतलब जो ग्लेशियर में जो स्नो होती है, जो उसको पानी जब मेल्ट होता है स्नो, तब ये ग्लेशियर, जब तब ये लेक ओरिजिनेट होती है, जब क्रिएट होती है। मतलब इन अदर वर्ड्स देखा जाए तो they form when glacier dug out a basin which was later filled with the snow melt, जैसा मैंने बताया वही है। देन इसके, इसमें एग्जाम्पल दिया था द वुलर लेक जो कि जम्मू कश्मीर में है, वो एक इसका एग्जाम्पल है। In context the result of tectonic activity की वजह से भी हो सकता है या वुलर, सो इसमें ही बताएगा। सो इट इज़ वुलर लेक के बारे में बताया गया है कि it is the largest fresh water lake in the India and the lake Bhimtal, Nainital, Loktak, Barapani are some of other important fresh water lake. और ये बाकी अदर जो लेक थी वो फ्रेश वाटर लेक्स का एग्जाम्पल थी, इन चीज़ को भी आप याद रखना। इसके अलावा apart from the natural lakes dam भी क्रिएट किए जाते हैं रिवर्स पर, जो कि हाइडल पावर या हाइड्रो प्रोजेक्ट उनको उनके लिए यूज़ होते हैं। So has also led to formation of lakes such as Guru Gobind Sagar. So इन चीज़ की वजह से भी लेक्स क्रिएट हो जाती है, जो कि भाखड़ा नंगल प्रोजेक्ट बोला गया, बोला जाता है, जिसको नाम है, वहाँ पर भी एक लेक फॉर्म की गई है इस ऐसे हाइड्रो प्रोजेक्ट की वजह से। सो, इसके अलावा lakes are of the great value to human beings, और ह्यूमन बींग्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। Lakes are have to regulate, regulate the flow of river. जो रिवर का जो फ्लो है वो भी रेगुलेट इसकी लेक्स के द्वारा फ्लो किया जाता है, मतलब उसको रेगुलेट किया जाता है। इसके अलावा ड्यूरिंग द हैवी रेन, जब रेन ज़्यादा हैवी होती है तो इट प्रिवेंट फ्लडिंग, तो उसको फ्लड मतलब ये लेक्स फ्लड को भी प्रिवेंट करती है, या ड्राई सीजन में जो पानी की कमी आती है उन लेक्स के द्वारा ही उसको पूरा किया जाता है। Also it help to maintain even flow of water. So इसमें बताया गया कि रिवर्स की जो लेक्स की जो करेक्टरिस्टिक क्या है, उसकी यूजेस क्या है। So lakes can also be use for developing hydel power, hydel power के लिए भी लेक्स का यूज किया जाता है। इसके अलावा they moderate the climate of the surrounding and maintain the aquatic ecosystem. जो इकोसिस्टम जो क्रिएट हो जाता है लेक्स में उसको भी मेंटेन करके चलते हैं। Also enhance the natural beauty, जो नेचुरल ब्यूटी होती है आसपास के एरिया की उसको और ज़्यादा इन्हेंस किया जाता है, करती है उस लेक के द्वारा इन्हेंस करती है। Also help develop tourism and provide recreation. Tourism भी इस, इसकी वजह से होता है, लाइक उदयपुर सिटी हो गया, राजस्थान का उदयपुर सिटी जिसको सिटी ऑफ लेक बोला जाता है, तो इस सो इन लेक्स की वजह से वहाँ पर टूरिज्म क्रिएट हो रहा है, टूरिज्म बन रहा है उस सिटी में, तो ये उसका एक एग्जाम्पल हो गया। देन इसके अलावा role of the river in the हमारी इकोनॉमी है, जो हमारी इकोनॉमी है उनमें रिवर का क्या रोल है। So river have been fundamental importance. So इनका जो रिवर का जो इंपॉर्टेंस है वो काफ़ी फंडामेंटल है थ्रू आउट द ह्यूमन के, बिकॉज ह्यूमन के लिए जो रिवर है काफ़ी इंपॉर्टेंट, बिकॉज जब कहीं भी सिविलाइजेशन पाई जाती है एंशिएंट में तो वो एक चीज़ सभी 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 सिविलाइजेशन में कॉमन होती है कि वो जो सारी सिविलाइजेशन होती हैं वो एक रिवर के पास में ही मिलती हैं। तो ये सब चीज़ एक इसी वजह से ह्यूमन के लिए वो काफ़ी इंपॉर्टेंस हो जाती है रिवर के river. So water from rivers is a basic natural source essential for various human activities. So human activities के लिए बाकी जो रिसोर्स है नेचुरल रिसोर्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसके अलावा therefore river bank have attracted settler from ancient time. जैसे मैं बताया एंशिएंट टाइम में काफ़ी इंपॉर्टेंस होती है बिकॉज सारी सिविलाइजेशन रिवर के रिवर्स के आसपास होती हैं। इसके अलावा these settlements have now becoming big cities. और जब जो सेटलर जो सेटलमेंट्स रिवर्स के पास थे अब जाके अब लेकिन आज के टाइम में वो सेटलमेंट्स काफ़ी बड़े सिटीज़ में कन्वर्ट हो गए हैं और वो अभी भी जो सिटीज़ हैं वो रिवर्स के आसपास ही हैं। सो, इसके अलावा using rivers for irrigation, rivers का यूज़ किया जाता है लाइक इरीगेशन में किया गया या नेविगेशन में किया गया या हाइड्रो पावर जनरेशन में रिवर्स का यूज़ किया जाता और इसका इन सब का इसी वजह से इसका स्पेशल सिग्निफिकेंस हो जाता है particularly to country like India. India के लिए, इंडिया जैसी कंट्री के लिए तो रिवर्स का तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है। सो वेयर एग्रीकल्चर और इंडिया जैसी कंट्री के लिए इससे हो जाता है बिकॉज इंडिया एक एग्रीकल्चर कंट्री है। सो इंडिया जो कि एग्रीकल्चर यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मेजर सोर्स होता है लाइवलीहुड के लिए। सो इंडिया जो लाइवलीहुड के लिए मेजर सोर्स एग्रीकल्चर होता है, इससे इसी चीज़ की वजह से इंडिया में रिवर का जो इंपॉर्टेंस है और ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है because of majority of population depends on the agriculture. Then इसके अलावा रिवर पॉल्यूशन, जब रिवर आती है तो रिवर पॉल्यूशन भी क्रिएट होता है। So growing domestic, municipal, industrial and agriculture demand, जब से ये सब चीज़ें इंक्रीज हो जाती है तो वाटर जो कि रिवर्स का होता है वो नेचुरल इफेक्ट होने लगता है। लाइक जब किसी एक रिवर है वहाँ पर जो वाटर जो होता है तो एक पर्टिकुलर टेन लाख इतनी पॉपुलेशन हो गया उनके लिए ठीक है, लेकिन जब वो पॉपुलेशन और ज़्यादा इंक्रीज टेन लाख के वन करोड़ हो जाती है तो उस रिवर का जो वाटर है वो कम पड़ने लगता है। सेम ऐसे ही जब वो इंडस्ट्री जब कहीं होती है तो उसके साथ जो निकलने वाला वेस्ट है उस रिवर में जाता है, इसी चीज़ की वजह से इन सबसे वो रिवर इफेक्ट होने लगती है। So as a result more and more water being drained and out of the rivers reducing their volume. On the other hand heavy load of untreated sewage, sewage and industrial influents are imported into the river. So ये सब ये, ये सब ये हैं जो इस रिवर को इफेक्ट करते हैं। So these affects not only the quality of water but also self cleaning capacity of river. So जब इन सब चीज़ों की वजह से जो वाटर की जो क्वालिटी है वो तो इफेक्ट होती है उसके अलावा जो रिवर की जो सेल्फ क्लीनिंग कैपेसिटी है रिवर की, वो भी और ज़्यादा इफेक्ट होती है। लाइक इसमें एग्जांपल भी दिया गया है कि, कि given the adequate stream flow of Ganga river जो वाटर है able to dilute assimilate pollution loads within the twenty kilometre of largest large city. So example ये दे रखा है कि कोई सिटी है तो उसके आसपास का जो भी ट्वेंटी किलोमीटर है गंगा के किनारे वाला, तो ट्वेंटी किलोमीटर तक तो गंगा अपने, अपने आप को खुद साफ कर लेगी। मतलब उसके ट्वेंटी किलोमीटर तो उस गंगा के आ-, गंगा के पास रिवर जो है उसके अब खुद के पास सेल्फ क्लीनिंग कैपेसिटी होती है। बट जब वो जो ग-, गंदी जो सीवेज ट्रीटमेंट में जो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होने लगता है, but the increasing urbanization and industrialization do not allow it happen and the pollution level of many rivers has been rising. But जो पॉल्यूशन लेवल है दिन पर दिन और ज़्यादा इंक्रीज होने लगा है, तो जो सेल्फ क्लीनिंग कैपेसिटी है रिवर्स की वो कम पड़ने लगी है। सो ये इसमें बोला गया है। देन इसके संख्या concern over the rising pollution in our rivers led to the launching of various action plan to clean the rivers. So जब भी पॉल्यूशन राइजिंग हो, जो सो जो राइजिंग पॉल्यूशन की कंसर्न है उस चीज़ को देखते हैं काफ़ी सारे प्लान है, ये काफ़ी सारे, अ, ऐसे प्लान्स हैं, स्कीम है लॉन्च होने लगी हैं जो रिवर्स को साफ कर सके। लाइक गंगा को साफ कर, साफ बनाने के लिए नमामि गंगे प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है, ऐसे इसमें बताया गया, एग्जाम्पल दे गए। सो अगर आपने UPSC Library को फॉलो सब्सक्राइब नहीं किया तो आप subscribe the UPSC library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।